हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे Malware and its types की। तो देखिए, जैसा कि हमने थोड़ा सा आपको ब्रीफ किया था लास्ट वीडियो लेक्चर में कि जो Malware होता है एक्चुअली दे आर बेसिकली, पहले हम आज का टॉपिक लिख देते हैं Malware and its types, ठीक है। तो Malware बेसिकली होता क्या है, Malware जो मैलिशियस सॉफ्टवेयर होते हैं, जो सॉफ्टवेयर डिस्टर्बेंस क्रिएट करने के लिए डेवलप किए जाते हैं, malicious software, they are called malware. इसमें क्या होता है कि these software are design to gain access और install into the computer without the consent of the user. मतलब जो उस computer का यूज़र है, जो उस computer का ओनर है, बगैर उसकी इंफॉर्मेशन के या तो आप उसके computer में की एक्सेस ले ले रहे हैं या आप उसमें कोई स्पाई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दे रहे हैं, तो दैट इज़ कॉल्ड Malware. अभी क्या है, आज की डेट में काफ़ी बड़ी रेंज Malware की अवेलेबल है ऑन द इंटरनेट, ठीक है। और जो हर तरह की डिस्टर्बेंस, मतलब अभी समझ लीजिए कि यूज़र को डिस्ट्रैक्ट करने से, इरिटेट करने से, एनॉय करने से लेकर और सेंसिटिव डाटा तक अगर इस, चुरानी है किसी computer से और उसको वहाँ से स्टील करके किसी रिमोट सर्वर पे भेज देना है, तो उन सब के लिए डिफरेंट काइंड के Malware जो है आज के समय में अवेलेबल है। So there are various types of malware present in the internet. उसमें से जो कुछ पॉपुलर Malware है उसकी हम लोग आज बात कर लेते हैं। जैसे सबसे पहले हम लोग बात करते हैं तो दैट, दैट इज़ एडवेयर। देखिए एडवेयर क्या है, it is a special type of malware which is used for forced advertising. This, this malware is used for forced advertising. इसका मतलब क्या हुआ कि they either redirect the page to some advertising page और pop up an additional page which promotes some product और इवेंट। तो ये कहलाते हैं एडवेयर, कि अननेसेसरी ना चाहते हुए भी आप मान लीजिए नेट पे काम कर रहे हैं, वहाँ से आपको रीडायरेक्ट कर दिया गया दूसरे पेज पे, या कोई पॉपअप पेज ओपन हो गया, ठीक है, तो उसमें आपका ध्यान डिस्ट्रैक्ट हो गया। तो इस तरह के जो सॉफ्टवेयर होते हैं दे आर कॉल्ड एडवेयर। और ये जो एडवेयर होते हैं ये कंपनीज जो है जानबूझ के इंट्रोड्यूस कराती हैं, तो they are financed and supported by the organisation whose product are advertise. तो ये जो जिन कंपनियों का प्रोडक्ट वो एडवर्टाइज कर रहे हैं उन कंपनियों द्वारा ये एडवेयर जो है सपोर्ट किया जाता है, फाइनेंस किया जाता है। सेकंड जो है दैट इज स्पाईवेयर।
Spyware. Spyware क्या होते हैं कि it is a special type of software which is installed in the target computer with or without the user permission and is designed to steal sensitive information from the target machine. यानी स्पाईवेयर क्या होते हैं कि जो भी, जिस भी कंप्यूटर से आपको इंफॉर्मेशन स्टील करनी है, चुरानी है, उस पर चाहे तो यूज़र की परमिशन से और चाहे तो विदाउट परमिशन ये स्पाईवेयर उस, उस टारगेट कंप्यूटर पे इंस्टॉल कर दिए जाते हैं बाय एनी मीन्स। और जनरली ये क्या करते हैं, कौन सी इंफॉर्मेशन चुराते हैं आदमी के कंप्यूटर से, mostly it gathers the browsing habits of the user and then send it to the remote server without the knowledge of the owner of the computer. और जनरली होता क्या है कि most of the time they are downloaded into the host computer while while downloading freeware. Generally ये स्पाईवेयर जो है किसी के कंप्यूटर में जब इंस्टॉल हो कैसे हो जाते हैं, जैसे आप कोई फ्री सॉफ्टवेयर जो है, कोई फ्रीवेयर या फिर कोई फ्री एप्लीकेशन प्रोग्राम आप इंटरनेट से डाउनलोड कर रहे हैं और उसके साथ में ही ये स्पाईवेयर जो है डाउनलोड हो जाते हैं और आपको पता भी नहीं चलता है। ठीक है, अब स्पाईवेयर जो है ये दो तरह के होते हैं। ठीक है, दो क्या दे और मतलब there are many types of spyware. It can keep tracks of the cookies of the host computer. It can act as a key loggers to sniff the banking password and sensitive information. तो ये काम होता है स्पाईवेयर का। उसके बाद थर्ड हम लोग बात करते हैं that is browser hijacking software. ये होता है browser, browser hijacking, hijacking software. ये क्या काम करते हैं कि देखिए जैसा इसका नाम बता रहा ब्राउजर हाईजैकिंग सॉफ्टवेयर, इसमें ये, ये जो मैलिशियस सॉफ्टवेयर होते हैं ये, ये भी फ्री सॉफ्टवेयर के साथ ही जो है, जैसे आप कोई फ्री सॉफ्टवेयर या फ्री एप्लीकेशन प्रोग्राम डाउनलोड कर रहे हैं इंटरनेट से और उसके साथ साथ ये मैलिशियस सॉफ्टवेयर भी डाउनलोड हो जाते हैं और इंस्टॉल हो जाते हैं होस्ट कंप्यूटर पे। ठीक है, और यूज़र को उसका पता भी नहीं रहता, without the knowledge of the user they got install on his computer. This software modifies the browser setting and redirect links to the unintentional site. तो इनका काम क्या होता है कि ये ब्राउज़र की जो सेटिंग रहती है उसको चेंज कर देते हैं और फिर आदमी जब अपने ब्राउज़र पे काम करता है तो न चाहते हुए भी उसको रीडायरेक्ट कर देते हैं कुछ और साइट्स पे जिन पे वो नहीं जाना चाह रहा तब भी। ठीक, तो ये होते हैं आपके ब्राउज़र हाईजैकिंग सॉफ्टवेयर। उसके बाद फोर्थ जो आता है that is called virus.
इसका आप लोगों ने सुना भी होगा नाम कि वायरस आ गया, कंप्यूटर में वायरस आ गया। वायरस क्या होते हैं? वायरस भी एक क्या होता है? वायरस भी एक कंप्यूटर प्रोग्राम ही है। That is also a malicious code written to damage और harm the host computer by deleting और अपेंडिंग ए फाइल। तो वायरस जो है ये भी कंप्यूटर प्रोग्राम होते हैं, ये डिलिबरेटली बनाए जाते हैं। क्यों बनाए जाते हैं? कि किसी कंप्यूटर को डैमेज करने के लिए या हार्म पहुंचाने के लिए। और वो कैसे हार्म पहुंचाते हैं? वो कुछ फाइलें आपकी जो ज़रूरी फाइलें रहती हैं उनको डिलीट कर देते हैं, या कुछ फाइलें अपेंड कर देते हैं, या मेमोरी स्पेस काफ़ी ज़्यादा ऑक्यूपाई कर लेते हैं by replication of the existing file, ठीक है, ये या कंप्यूटर की परफॉर्मेंस को स्लो डाउन कर देते हैं, या होस्ट मशीन को जो सीरियस वायरस होते हैं वो फॉर्मेट भी कर देते हैं। तो this is the very dangerous type of malicious software, ठीक है। वो कंप्यूटर को किसी भी तरह से आपके नुकसान पहुंचा सकते हैं, चाहे वो एग्जिस्टिंग फाइल को डिलीट कर दें, अपेंड कर दें, मेमोरी स्पेस को बहुत ज़्यादा ऑक्यूपाइड दिखा दें, जो एग्जिस्टिंग फाइल है उनकी रेप्लिका बना के कंप्यूटर की परफॉर्मेंस को स्लो डाउन कर देंगे, ठीक है। और even in some cases they format the host machine, ठीक है। अब वायरस कैसे आपके कंप्यूटर में एंट्री कर सकता है? तो देखिए, it can be spread via email attachment, pen drive, digital images, e greetings, audio और वीडियो क्लिप्स, इन सब के माध्यम से, क्योंकि वो हिडन सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स रहते हैं, वायरस जो रहते हैं वो जो यूज़र है उसको दिखते नहीं है कि जो चीज़ हम डाउनलोड कर रहे हैं, मान लीजिए कोई ऑडियो वीडियो क्लिप है या इमेज है या ईमेल की अटैचमेंट है, उसके साथ वो डाउनलोड हो जाते हैं आपके मशीन में, आपके कंप्यूटर में। A virus may be present in a computer but it can not activate itself without the human intervention. तो वायरस जो है वो इंस्टॉल तो हो जाएगा आपके मशीन में, लेकिन वो अपने आप को एक्टिव नहीं कर सकता है जब तक कि ह्यूमन इंटरवेंशन ना हो, ठीक है। और ह्यूमन इंटरवेंशन मतलब कि until and unless the executable file, जो डॉट ई एक्स ई फाइल होती है, आप लोग जानते होंगे dot E X E file is executable file. तो जब तक कि डॉट ई एक्स ई फाइल जो है एग्जीक्यूटेबल फाइल नहीं एग्जीक्यूट होगी तब तक वायरस एक्टिवेट नहीं होता है आपके कंप्यूटर में, ठीक। तो ये तो हो गया आपका वायरस। उसके बाद जो नेक्स्ट है आपका Malware, वो हो गया वॉर्म्स। अब देखिए वॉर्म्स क्या होते हैं, ये देखिए।
ये भी देखिए वॉर्म्स भी काफ़ी हद तक they are similar to virus, but worms में एक क्वालिटी होती है कि they are a class of virus which can replicate themselves, मतलब वो अपने को रेप्लिकेट करते हैं बहुत और बहुत तेज़ी से करते हैं। They are different from the virus by the fact that they does not require human intervention to travel over the network and spread from the infected machine to the whole network. ठीक है, worms can spread either through network using the loopholes of the operating system और वाया ईमेल। अब इसमें मेन जो दिक्कत रहती है वॉर्म से वो यही कि ये अपने को रेप्लिकेट करते रहते हैं। The replication and spreading of the worm over the network consumes the network resources like space, bandwidth and force the network to choke. तो वॉर्म क्या करते हैं, ये तेज़ी से अपने को रेप्लिकेट करते जाते हैं और जैसे जैसे इनका साइज बड़ा होता जाता है ये नेटवर्क के रिसोर्सेज को, जैसे नेटवर्क का जो भी आपके पास अवेलेबल स्पेस है वो, जो भी आपके पास अवेलेबल बैंडविड्थ है वो, वो सब ये कंज्यूम करने लगते हैं और फाइनली क्या होता है कि नेटवर्क चोक होने लगता है या चोक हो जाता है। तो ये काम होता है वॉर्म्स का। उसके बाद नेक्स्ट जो <coughs> एक बहुत नोटोरियस मैलिशियस कोड है, that is Trojan horse. That is Trojan horse. ये ट्रोजन हॉर्स क्या है? Trojan horse is a malicious code that is installed in the host machine by pretending to be useful software. ठीक है, ट्रोजन हॉर्स जो है बेसिकली एक मैलिशियस कोड है, एक Malware है, लेकिन वो होस्ट मशीन में इंस्टॉल होता है तो by pretending to be useful software the user clicks on the link और download the file which pretends to be a useful file or software from legitimate source. तो ट्रोजन हॉर्स जो है, यूज़र तो किसी भी फाइल को क्लिक करके डाउनलोड करता है या ईमेल अटैचमेंट को ये सोच के कि ये, ये यूजफुल सॉफ्टवेयर है, लेकिन वो एक्चुअल में होता है malicious code. And it not only damages the host computer by manipulating the data, but also it creates a backdoor in the host computer so that it could be controlled by a remote computer. तो मतलब कि ये केवल डैमेज ही नहीं करता है उस टारगेट मशीन को जहाँ पे ये इंस्टॉल हो गया है, ये एक बैकडोर ओपन कर देता है और आपकी कम-, आपके कंप्यूटर का, आपके मशीन का जो कंट्रोल है वो किसी दूसरे कंप्यूटर के पास चला जाता है।
So it can be, it can become a part of botnet, यानी रोबोट नेटवर्क। ठीक है, तो आपका computer क्या होता है, वो एक रोबोट नेटवर्क का पार्ट बन जाता है। और a network of computers which are infected by malicious code and controlled by central controller. The computer of this network which are infected by malicious codes are known as zombies. तो जो computer इस malicious code से इफेक्ट, इन्फेक्ट हो जाते हैं, they are called J O M B I E S, zombies. और जो रोबोट नेटवर्क होता है, जो अभी हमने आपको बताया robot network, that is called botnet, a network of infected computer. The computers of this network which are infected by malicious code are known as zombies. Trojans neither infect the other computers in the network nor do they replicate. तो ट्रोजन जो है जिस computer में इंस्टॉल होता है केवल उसी को इफेक्ट करता है, ये ना तो नेटवर्क के और कंप्यूटर्स को इफेक्ट करता है, ना ही ये रेप्लिकेट होता है अपने आप। ठीक है, that is called Trojan horse. हालांकि ये बहुत ही डेंजरस Malware है। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, तो ये आ गया आपका स्केयरवेयर। ये क्या होता है, नेक्स्ट is scareware. ठीक है, ये क्या होता है कि देखिए स्केयरवेयर में क्या होता है कि चूंकि इंटरनेट ने काफ़ी कुछ हम लोगों की डेली लाइफ को चेंज कर दिया है कि कैसे हम बात करते हैं, शॉपिंग करते हैं, खेलते हैं और सारी चीज़ें, तो it has even change the way how the criminal target the people for ransom. ठीक है, while surfing the internet suddenly a popup alert appears in the screen which warns the presence of dangerous virus, spyware, etc. in the user's computer. As a remedial measure, the message suggests the used, uh, the used download the full paid version of the software. तो मतलब जैसे आप सर्फिंग कर रहे हैं अपने computer पे, आप काम कर रहे हैं, नेट चला रहे हैं, ब्राउज़र सर्फिंग कर रहे हैं, तब तक अचानक एक सडनली एक पॉपअप अलर्ट आएगा, ठीक है, कि साहब आपके computer में डेंजरस वायरस प्रेजेंट है, स्पाईवेयर प्रेजेंट है और इसको रिमूव करने के लिए आप पेड जो है ये सॉफ्टवेयर आप खरीदिए। ठीक, as the user proceeds to download a malicious code known as scareware is downloaded into the host computer, it holds the host computer hostage until the ransom is paid. तो इसमें देखिए ये खास बात होती है कि जैसे ही आप उसको डाउनलोड करने चलते हैं तो वो क्या करता है कि आपके computer को हॉस्टेज बना लेता है। मतलब नॉर्मल लैंग्वेज में आप समझ लीजिए आपका computer वहीं पे बंधक हो गया, वो कोई ऑपरेशन आप नहीं कर सकते अनटिल अनलेस कि आप उसको रैंसम ना पे करिए, जो वो फिरौती मांग रहा है, जो वो रैंसम मांग रहा है, उसको जब आप पे करेंगे तभी आपका कंप्यूटर मशीन जो है फिर आप काम कर सकते हैं, वर्किंग में आएगी। तो it holds a host computer hostage until the ransom is paid. The malicious code neither be uninstalled nor can the computer be used. अब इसमें दिक्कत ये हो जाती है कि जब आदमी इसमें फंस जाता है तो ना तो आप उस Malware को, उस मैलिशियस कोड को अनइंस्टॉल कर सकते हैं और बगैर उसको अनइंस्टॉल किए ना तो आप अपना computer ही यूज़ कर सकते हैं जब तक कि आप रैंसम ना पे कर दीजिए। ठीक है, तो इस तरह के जो पॉपअप अलर्ट आते हैं उससे आपको काफ़ी सावधान रहना चाहिए। ठीक, so this was all about the popularly known malware which are available in present days on the internet. I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा, इसके जो रिस्क हैं वो भी क्लियर हो गए होंगे। अगर इसके रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट्स है, कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए। और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.